Hi everyone, welcome to our YouTube channel Keep It Simple. आज के वीडियो में हम बात करेंगे 5G services की, जो कि कल यानी कि 1 October को भारत में ऑफिशियली Launch कर दी गई हैं और Airtel पहली टेलीकम्युनिकेशन कंपनी बनी है जिसने कि इसको 8 City में Launch किया है। तो आज के वीडियो में हम इस टॉपिक को डिटेल में डिस्कस करेंगे और ये भी बात करेंगे कि भाई ये 8 Cities कौन सी हैं जिसमें कि Airtel ने अपनी 5G services को Launch किया है और अगर आप इन Cities में रहते हैं तो आप कैसे अपने फोन में 5G को Activate कर सकते हैं। और आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कीजिए। तो सबसे पहले अगर बात की जाए लेटेस्ट अपडेट की, तो हमारे देश के Prime Minister Narendra Modi ji ने कल यानी कि 1 October को जो India Mobile Congress चल रही है Delhi के Pragati Maidan में, वहां पे 5G services को India में ऑफिशियली इनॉग्रेट किया। और इसके बाद Bharti Airtel भारत का पहला operator बना है, यानी कि यह कंपटीशन में सबसे आगे निकल गए हैं जिन्होंने 5G services को 8 भारत की City में Launch कर दिया है। इसके अलावा अगर Reliance Jio की बात की जाए तो उन्होंने भी बोला है कि वो Diwali से पहले पहले जो अपनी 5G services है वो भारत की 4 मेट्रो यानी कि Delhi, Calcutta, Chennai और Mumbai में Launch कर देंगे। और ये दोनों ही operator का प्लान है कि मार्च 2024 तक ये पूरे देश भर में 5G services को Launch कर देंगे। हालांकि Vodafone जो कि तीसरी कंपनी है, यानी कि ये सिर्फ 3 कंपनी होंगी जो कि भारत में 5G services Launch करेंगी, क्योंकि इन्होंने ही जो स्पेक्ट्रम है उसमें बिडिंग करी थी। इसके अलावा अदानी ने करी थी, लेकिन उन्होंने अपने प्राइवेट यूज के लिए उसको बिड किया था। तो Vodafone ने अभी के लिए कोई 5G Launch के लिए टाइमलाइन नहीं सेट की है। तो ये 8 Cities कौन सी होंगी जहां पे Airtel की सर्विसेज Launch कर दी गई हैं कल? तो अभी तक Airtel ने ऑफिशियली इन 8 Cities का नाम नहीं लिया है, लेकिन जो सोर्सेज से मीडिया को पता लगा है तो ये Cities हैं Delhi, Mumbai, Calcutta, Varanasi, Bangalore, Chennai, Hyderabad और सिलीगुड़ी। और Airtel का कहना है कि मार्च 2023 तक ये सभी जो अर्बन Cities हैं वहां पे अपनी 5G services Launch कर देंगे और मार्च 2024 तक पूरे देश भर में इनकी 5G services Launch कर दी जाएंगी। Reliance Jio ने बोला है कि ये पैन India जो अपना 5G network है वो दिसंबर 2023 तक Launch कर देंगे। और इसके क्या चार्जेस एक्स्ट्रा होंगे, तो अभी तक किसी टेलीकम्युनिकेशन कंपनी यानी कि Airtel, Jio, Vodafone किसी ने भी अपने 5G tariff जो प्लान्स होंगे उसको अनाउंस नहीं किया है। हालांकि जो Airtel के ऑफिशियल्स हैं उन्होंने बोला है कि अभी के लिए जो Airtel की 5G services है वो जो एग्जिस्टिंग 4G services के रेट्स हैं उसी पे अवेलेबल होंगी। हालांकि आने वाले टाइम में जो ये 5G का नया टैरिफ होगा उसको ये अनाउंस करेंगे। और Akash Ambani जो कि Reliance Jio के चेयरमैन है, उन्होंने कहा है कि ये जो 5G services है सभी के लिए बहुत ही अफोर्डेबल बनाएंगे, चाहे वो 5G device हो या 5G service. तो इन्होंने भी अभी तक बताया नहीं है कि क्या रेट होंगे, लेकिन इन्होंने ये कहा है कि ये अफोर्डेबल होंगी।
और अब अगर बात की जाए कि भाई 5G को Activate करने के लिए आपको क्या-क्या चाहिए होगा, तो सबसे पहले Airtel ने मेंशन किया है कि अगर आप इन आठ Cities में अवेलेबल भी हैं तब भी ऐसा नहीं है कि 100% आपको 5G सर्विसेज मिलेंगी, क्योंकि 5G टावर्स जहां पे इंस्टॉल किए गए हैं वहीं पे ये अभी सर्विसेज इनिशियली आपको मिलेंगी। इसके अलावा आपको डेफिनेटली एक 5G कंपैटिबल स्मार्टफोन तो चाहिए ही होगा, लेकिन आजकल जो ज्यादातर बीस हजार रुपए के आसपास के फोन आ रहे हैं वो 5G कंपैटिबल है, तो ये आपको चेक करना होगा कि आपका फोन 5G कंपैटिबल है या नहीं। इसके अलावा जो Airtel है उसके लिए आपको नया सिम नहीं चाहिए होगा अगर आपके पास 4G का सिम है तो आपके वही सिम 5G टेक्नोलॉजी में भी काम करेगा। हालांकि आपके पास अगर लेगेसी नेटवर्क यूजर्स हैं, आप जैसे कि 2G या 3G यूज करते हैं, तो पहले आपको 4G सिम चाहिए होगा, उसी के बाद आप 5G नेटवर्क कनेक्टिविटी का फायदा ले पाएंगे। और Airtel जो है वो अपनी 5G non stand alone network basis पे Launch कर रहा है, यानी कि इसमें आपको सिम की आवश्यकता नहीं होगी नए। लेकिन Jio जो है वो 5G stand alone basis पे Launch करेगा, तो उसमें मोस्ट प्रोबेबली आपको नए सिम की आवश्यकता होगी। हालांकि जब Jio ये प्लान लेकर के आएगा तभी इसका पक्का पता लगेगा। और अब अगर बात की जाए कि भाई अपने स्मार्टफोन पे आप 5G कैसे इनेबल कर सकते हैं, तो आपके पास अगर Airtel कनेक्टिविटी वाला फोन है तो आप अपने फोन की सेटिंग्स में जाइए, वहां पे आपको कनेक्शंस मिलेगा, या कई बार सेटिंग्स में ही आपको मोबाइल नेटवर्क ऑप्शन मिलेगी। अगर वहां पे नहीं दिख रही है तो आप कनेक्शन में जाएंगे तो वहां पे आपको मोबाइल नेटवर्क ऑप्शन मिलेगी। उसके बाद आप नेटवर्क मोड होंगे काफी सारे, तीन चार ऑप्शन होगी, उसमें एक 5G, L T E, 4G, 3G इस टाइप की एक ऑप्शन होगी जिसमें 5G मेंशन होगा। उस ऑप्शन को आपको सिलेक्ट करना होगा अगर वो सिलेक्टेड नहीं है तो। इसके बाद जैसे ही आपकी City में 5G Launch होगा तो आपकी डिवाइस ऑटोमेटिकली इसको पकड़ लेगी। 5G लोगो जो है वो आपको वहां पे जहां पे कनेक्टिविटी का लोगो आता है वहां पे अपीयर होगा। हालांकि मैं भी एक उन City में बेस्ड हूं जो जिसमें कि 5G Launch किया जा रहा है Airtel के द्वारा, लेकिन मेरे फोन पे अभी तक 5G जो है वो सिग्नल नहीं दिखा रहा है, तो हो सकता है कि इसमें थोड़ी सी देरी हो और हो सकता है कि मैं ऐसे एरिया में हूं जहां पे अभी इनके टावर्स ना हो। और आप भी अगर इसको Activate करते हैं तो प्लीज कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए कि आपके लिए क्या 5G Activate हो रहा है या नहीं। और अब अगर बात की जाए कि भाई कौन-कौन सी Cities हैं जहां पे 5G की सर्विसेज सबसे पहले मिलेंगी, तो सबसे पहली जगह बनी है Delhi का आईजीआई एयरपोर्ट, यानी कि इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट, जहां पे कि 5G अब अवेलेबल है। अगर आप यहां पे ट्रैवल करते हैं तो आप 5G को एक्सेस कर सकते हैं। यहाँ पे इवन जो 1 अक्टूबर को Launch किया गया है ऑफिशियल, उससे दो दिन पहले ही 5G की सर्विसेज अवेलेबल करा दी गई थी। लेकिन Diwali तक पूरी उम्मीद है कि ये चार जो मेट्रो City हैं, Delhi, Calcutta, Mumbai, Chennai, वहां पे आपको सर्विसेज मिलेंगी Jio और Airtel दोनों की। हालांकि यहाँ पे भी ऐसा, जैसे मैंने बोला कि अगर आप इन City में भी हैं तो भी पक्का नहीं है कि आपको सर्विसेज मिलेंगी, क्योंकि कुछ कुछ जगह पे रिडंडेंसी रहेगी, जहां पे इनके टावर्स हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर है, वहीं पे आपको ये सर्विसेज मिलेंगी।
और इसके अलावा अगर जो पहले इनिशियल जो फेस आउट में जो Cities सेलेक्ट की गई हैं वो हैं अहमदाबाद, Bangalore, Chennai, Varanasi, चंडीगढ़, Delhi, जामनगर, गांधीनगर, Mumbai, पुणे, लखनऊ, Calcutta, सिलीगुड़ी, गुरुग्राम और हैदराबाद। ये Cities हैं जहां पे सबसे पहले आपको 5G सर्विसेज मिलेंगी। अगर अभी तक नहीं मिली हैं तो आने वाले कुछ टाइम में इस साल के अंत तक या मार्च 2023 तक तो डेफिनेटली आपको 5G सर्विसेज मिल जाएंगी अगर आप Airtel या Jio का नेटवर्क यूज करते हैं। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आपने कुछ नया जाना होगा। और definitely I will wait for your comments कि भाई आपको 5G जो सर्विसेज है वो आपके फोन में Activate हुई हैं या नहीं। Thanks so much for watching the video and God bless you all.